हेलो फ्रेंड्स, चलिए हम लोग कुछ बनाते हैं फिर से नया सेहत से भरपूर। तो आप लोग देख रहे होंगे ये नीम का पत्ता है। और नीम पत्ता को हम लोग सुखा लिए हैं। सुखाने के बाद इसका हम लोग पाउडर बनाएँगे। तो पाउडर बनाने के बाद में इसका हम लोग एक सेहत से भरा हुआ रेसिपी बनाएँगे, जो खाने में भी अच्छा लगता है और हम लोग के शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो देखिए पाउडर बन के हो गया तैयार। तो कढ़ाई चढ़ा दिए हैं, कढ़ाई में डाल दिए हम लोग तेल एक चम्मच। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम लोग डाल देंगे इसमें बॉयल किया हुआ दो आलू। आलू को एक मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। आलू जब अच्छे से भून जाएगा तो इसमें हम लोग नमक ऐड करेंगे और हल्का सा हल्दी ऐड करेंगे। जिनका है, शरीर में खुजली होता है, स्किन पे बहुत सारे दाग धब्बे आते हैं, उनको ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना चाहिए। क्योंकि नीम के पत्ता को आप खाने में यूज करेंगे तो आपका शरीर का जो खून है वो साफ़ होता है और जो दाग धब्बे खुजली होता है वो सब नहीं होते हैं। तो ये देखिए आलू, नमक और हल्दी अच्छे से भून गया था। तो इसमें जो नीम का हम लोग पत्ते का पाउडर बना के रखे हैं वो हम लोग इसमें डाल देंगे, आलू के मिला देंगे। आप चाहें तो ज़्यादा ऐड कर सकते हैं नीम के पत्तों को, आपका मर्ज़ी, तो हल्का सा भी ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए हमको लग रहा था कम था तो हम बहुत सारा नीम का पत्ता का पाउडर जो बनाए तो सारा ऐड कर दिए हैं। ऐड करने के बाद में देखिए मेरा बन के तैयार हो गया है। जब इसको आप बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा खुशबू आएगा नीम के पत्तों का। तो आप ज़रूर बनाइए अपने घर में और दाग धब्बा खुजली से दूर रहिए। और मेरा ये रेसिपी आप लोग को अच्छा लगा होगा तो लाइक सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ में।